दोस्तों आपको बता दे दरसल ये घटना बैंगलूरू टेस्ट के दूसरे दिन घटी टीम इंडिया 46 रन पर ओल आउट हो गई थी जिसके बाद नुजिलेंड के बल्लेवास देजी से रन बनाकर टीम इंडिया पर प्रेशर बना रहे थे इसी बेज नुजिलेंड की निका आत् मा ओड के बाद रोई सरमा सर्प्राज कान पर घुसा करते हुए दिखाई दिया दोस्तों आपको बता दे रोई सर्मा सरप्राज से खुझ नहीं है और फैंक जम कर उस पर कमेंट कर रहे हैं इसको लेकर आपके असोस्ते अपने राय और कमेंट जरू दीजेगा हम आपको मिलेगा अपने नेक्ट वीडियों में किसी और ने अपडेट के साथ दन्यवाद